जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 3.2 का क्वेश्चन टू का पार्ट वन। इसमें हमें समीकरण युग्म दिया गया है और हमसे पूछा गया है कि इनका होने वाला रिजल्ट संपाती है, समांतर है या एक बिंदु में छेद करने वाला है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ये समीकरण लिख लेने हैं। तो इसमें पहला नंबर देखो, ये है ए वन, ये है बी वन और ये है सी वन। ठीक है, ये है ए टू, ये बी टू और ये है सी टू। तो इस तरह से हमें इन सबको लिख लेना है। देखो ए वन बटे ए टू यानी कि पाँच बटे सात, ठीक है, बी वन बटे बी टू यानी कि माइनस चार बटे छः, ये देखो माइनस चार बटे छः, ठीक है, और सी वन बटे सी टू यानी कि आठ बटे माइनस नौ। तो इस तरह से हम सभी को लिख लेंगे, ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और यहाँ पर सी वन बटे सी टू। ये बी वन बटे बी टू है वो दो से कट रहे हैं, देखो ये चार, ये दो से कट रहा है, ये दोनों नंबर्स दो की टेबल में आते हैं। ठीक है, दो दूनी चार, दो तिया छः, तो हमें मिला माइनस दो बटे तीन और यहाँ पर सी वन बटे सी टू। अब हमने देखा कि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के। देखो ये ए वन बटे ए टू है, ये बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, दोनों की वैल्यूज़ अलग अलग हैं। सबसे पहले हमें यही चेक करना है कि ए वन बटे ए टू बराबर है या नहीं है बी वन बटे बी टू के। तो यहाँ पर रिजल्ट है कि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के। तो इस सिचुएशन में समीकरण युग्म से बनने वाली रेखा एक बिंदु में छेदती है, क्योंकि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।